नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका यूनिफेक्स पर दोस्तों वर्तमान में भारत में 13,000 से ज़्यादा पैसेंटे ट्रेंज डेली चलती हैं जिन में 23 मिलियन लोग डेली ट्रैवल करते हैं और दोस्तों भारत का रेल्वेस सिस्टम इतना ज़्यादा उवरकावड है जिस कारण कोई भी ट्रेन कभी भी समय पर नहीं पहुँच पाती है अगर आप इसको चाइना और जपान जैसे देशों से कंपेर करें तो दोस्तों उनकी ट्रेन्स तो कभी लेट होती ही नहीं है इसका मुख के कारण यह है कि इन देशों के पास हाई स्पीड रेल्स हैं जो कि 300 किलोमेटर आरव से ज्यादा की स्पीड से असानी से चलती है ग्लोबल स्टेंडर में जीन ट्रेन्स की स्पीड 200 किलोमेटर आर से ज्यादा होती है उनको हाई स्पीड रेल की लिस्ट में शामिल कर लिया जाता है और वहीं भारत में जीन ट्रेन्स की स्पीड 200 किलोमेटर आर से ज्यादा होती है उनको High Speed Rail की लिस्ट में शामिल किया जाता है वरतमार में सबसे ज़्यादा High Speed Rail इंकांसन है जो जपान के पास है और वहीं भारत में वरतमार में कोई भी High Speed Rail नहीं है और दोस्तों ये High Speed Rail भारत देश की जुरूरत बनती जा रही है इसी समस्या को देखते हुए हमारे देश की अलग-अलग राज्यो में High Speed Rail को चलाने के लिए काम किया जा रहा है इसी के अंतरगत आज हम बात करेंगे Top 10 Upcoming High Speed Rail Corridors इंडिया के बारे में लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बैल आइकन को भी प्रेस करें तो चलिए हज की इस वीडियो को शुरू करते हैं नबर एक पर बात करते हैं एहमदाबाद मुंबई High Speed Rail Corridor के बारे में दोस्तो इस कोरिडोर का निर्मान गुजरात के एहमदाबाद से महरास्टर के मुंबई तक किया जा रहा है और ये वरतमान में Under Construction है इस कोरिडोर की Total Length 508.18 किलोमीटर है जिसमें से 345 गुजरात में 2 किलोमीटर दादरे नगरहवेली में और 55.6 किलोमीटर महरास्टर में होगी ये कोरिडोर Underground, Underwater और Elevated होगा इस कोरिडोर में Standard Gate Track का इस्तमाल होगा ये कोरिडोर साबरमती, एहमदाबाद, आनंद, वडोद्रा, भडोज, सूरत, बिली मौरा, वापी, बोईसर, विरार और थाने होता हुए मुंबई तक जाएगा और इस कोरिडोर में 12 स्टेशन बना जाएंगे जिसमें से एक साबरमती में, एक वडोद्रा में और एक मुंबई के बांदरा कुडला कोंप्लेक्स में होगा इस कोरिडोर का निर्मान National High Speed Rail Corporation Limited द्वार किया जा रहा है और इसका ओनर इंडिये रेलवेस होगा इस कोरिडोर की Maximum Permissible Speed 320 km परार होगी वर्तमान में इस High Speed Rail Corridor के लिए 60% land acquire कर ली गई है जिसमें से 77% गुजरात में, 80% दातरेनगर हेवेली में और 22% महरास्टर में acquire कर ली गई है इस कोरिडोर में जपान की Shinkansen E5 सीरिस की 24 टेन चलाई जाएंगी और इस कोरिडोर में daily 70 services operate की जाएंगी ये ट्रेन 10 से 16 कोचिस वाली होगी जिसमें हर ट्रेन की कपैस्टी 7500 से 1300 पेचेंजर की होगी इस High Speed Rail Corridor Project की Total Cost 1,10,000 क्रूड है जिसके लिए जपान की Japan International Corporation Agency 80% लोन देगी और बागी का घर्च गुजरात और महरास्टर गुर्मेंट करेगी इस कोईडोर के बनने से एहमदाबास से मुंबाई का सफर 2 गंटे High Speed Rail Corridor की दोस्तों इस कोईडोर का निर्मान राध्धानी दिल्ली से वेस्ट बंगाउल की कैपिल कोलकत्ता तक वाया आगरा लखनवू प्रियागराज वरानसी पतना किया जाएगा और इस कोईडोर को Central Government द्वरा अप्रूब कर दिया गया है इस कोईडोर की Total Length 1513 किलो मि कोईडर होगी और यह रेल कोईडोर दिल्ली हवडा मेन रेलवे लैन के साथ ही बनाया जाएगा यह रेल कोईडोर दिल्ली यूपी बिहार ज्रकंड और वेस्ट बंगाल से होकर गुजड़ेगा और इस रेल कोईडोर में standard gate track का इस्समाल किया जाएगा इस कोईडोर की maximum permissible प्रेबल स्पीड 320 किलोमेटर पर आर होगी और ये प्रोजक्ट डायमेंड क्वाडिरेटर प्रोजक्ट का हिस्सा है इस रेल कोईडोर का काम दो फिच्ट में पूरा किया जाएगा जिसमें से वर्तमान में फेज वान पर काम चल रहा है ये कोईडोर फेज वान में दिल्ली स वरानसी तक होगा जिसकी टोटल लेंद 865 किलोमेटर होगी ये कोईडोर दिल्ली आगरा लखनव और प्रयागराज होता हुआ वरानसी तक जाएगी इस कोईडोर की feasibility report त्यार कर ली गई है और जल्दी इसका DPR भी तयार कर लिए जाएगा ये कोईडोर elevated, underground और at grade होगा औ 2 गंटे 37 मिनट में पूरा होगा जबकि वरतमान में दिल्ली से वरानसी के लिए 8 गंडे का समय लगता है और वहीं phase 2 की बात करें तो ये phase वरानसी ते कोलकात्ता तक होगा इस कोईडोर की टोटल लेंद 648 किलोमेटर होगी और इस कोईडोर का काम phase 1 का काम खतम होने के निर्मान में दिल्ली से कुलकता के लिए 17 गंटे लगते हैं अब नंबर 3 पर बात करते हैं दिल्ली अमरिसर हाइस्पीड रेल कोईडोर की दोस्तों इस कोईडोर का निर्मान दिल्ली से अमरिसर तक वाया पानीपत अंबाला चंडीगड लुद्याना जलंदर किया इस कोईडोर की मैक्सिम्म परमीजबल स्पीड 320 किलोमेटर पर आर होगी और यह कोईडोर दिल्ली हर्याना और पंजाब से होकर गुजलेगा इस कोईडोर के बनने से दिल्ली से अमरिसर तक का सफर 2 गंटे 10 मिट में पूरा हो पाएगा जबकि वर्तमान में दिल्ली से अम नागपूर हाइड़ स्पीड रेल कोईडोर के बारे में दौस्तो इस कोईडोर का निर्मान मुंबई से अमरिसर तक वाया और अंगाबाद और कोवला किया जाए जाएगा और इस कोईडोर को सेंट्रल गॉर्मे SEN, 753 किलोमेटर होगी और is kom Malays dopa में स्टेंड़ेजगी ट् होगी इस कोईडोर के बनने के बाद इस कोईडोर का नाम समरिद्धी कोईडोर रखा जाएगा इस कोईडोर के बनने से मुंबई से नागपूर का सफर सिर्फ तीन घंटे में पूरा हो पाएगा जबकि वयत्तमान में मुंबई से नागपूर के बीच 11 घंटे का समय लगता ह इस कोरिडोर को बनाने की टोटल कोस्ट 75,300 क्रोड से 1,05,000 क्रोड तक होगी और ये कोरिडोर 2026-27 तक बनकर तयार हो जाएगा अब नमबर पांच पर बार करते हैं चैनाई मैसुरू हाइच स्पीड रेल कोरिडोर के बारे में और अब इसका DPR under planning है ये रेल कोरिडोर 85% elevated, 11% underground और 4% at grade होगा इस कोरिडोर में standard gauge track का इस्टमाल किया जाएगा और इसकी maximum permeable speed 320 km पर आर होगी इस कोरिडोर के बनने से चैनाई से मैसुरू का सफर 1 गंटे 25 मिनिट में पूरा हो पाएगा इस कोरिडोर को बनाने की total cost 43,500 क्रोड से 61,000 क्रोड के बीच होगी और ये कोरिडोर 2027,27 तक बनकर तयार हो जाएगा अब नमबर 6 पर बात करते हैं दिल्ली एहमदाबाद high speed rail कोरिडोर की दोस्तो इस कोरिडोर का निर्मान दिल्ली से एहमदाबाद तक वाया अलवर, जैपूर, उदेपूर किया जाएगा ये प्रोजेक्ट डायमंड क्वाड रिल्डर प्रोजेक्ट का हिस्सा है इस कोरिडोर की टोटल लेंद 886 किलो मिटर होगी और इसे Central Government द्वरा अप्रूब किया जा चुका है ये रेल कोरिडोर दिल्ली, राज़स्थान और गुजरा से होकर गुजरेगा और इस कोरिडोर में स्टेंडर गेज़ ट्रैक का इस्तमाल किया जाएगा इस रेल कोईडोर का DPR तयार करने के लिए टेंडर रिवाइड किया जा चुका है और जल्दी इसका DPR भी तयार कर लिए जाएगा इस रेल कोईडोर की मैक्समिम परमीजिबल स्पीड 320 किलोमेटर परार होगी इस रेल कोईडोर के बनने से दिल्ली से हमदबाद का सफर 3.5 गंटे में पूरा होपाएगा जबकि वर्तमान में दिल्ली से हमदबाद के बीच 13 गंटे से ज़्यादा का समय लगता है इस रेल कोईडोर को बनाने की टॉटल कोस्ट 88,600 क्रोड से 1,24,000 क्रोड तक होगी इस रेल कोईडोर महराष्टर और तेलांगना से होकर गुजरेगा और अब इसका DPR तयार नहीं हुआ है इस रेल कोईडोर में स्टैंडेज गेस्ट्रैक का इस्तमाल किया जाएगा और इसकी मैक्सिमिम परमीजिबल स्पीड 320 क्रोड परार होगी इस कोईडोर के बनने से मुंबई से हैदराबाद का सफर सिर्फ तीन घंटे में पूरा हो पाएगा जबकि वर्तमान में मुंबई से हैदराबाद के बीच 12 घंटे का समय लगता है इस रेल कोईडोर को बनाने की टोटल कोस्ट 71,100 क्रोड से 99,540 क्रोड के बीच होगी और ये रेल कोईडोर 2027 सथाइस तक बनकर तयार हो जाएगा अब नमबर 8 पर बात करते हैं चन्नाई हैदराबाद हाइस्पी रेल कोईडोर के बारे में दोस्तो इस कोईडोर का निर्मान चन्नाई से हैदराबाद तक वायन एलोर, ओंगोल, गुंटूर, वीजेवाडा किया जाएगा इस कोईडोर की टोटल लेंथ 664 किलोमेटर होगी और इसे सेंडर गुर्मेंट द्वरा अप्रूब किया जा चुका है ये कोईडोर तामिल नाडू, अंधरा प्रदेश और तेलांगना से होकर गुजरेगा और अभी इसका डीपियर तैयार होना बाकी है इस रेल कोईडोर में स्टेंडर्ज गेश ट्रैक का इस्तमाल किया जाएगा और इसकी मैक्सिम परमीजिबल स्पीड 320 किलोमेटर परार होगी इस कोईडोर के बनने से चन्नाई से हाइदराबाद का सफर तीन गंटे में पूरा हो पायोगा जबकि वर्तमान में चन्नाई से हाइदराबाद के बीच 13 गंटे का समय लगता है इस कोरिडोर को बनाने की टोडल कोस्ट 66,400 क्रोड से 1,19,520 क्रोड तक होगी और ये कोरिडोर 2039 तक बनकर तयार होगा अब नमबर 9 पर बात करते हैं मायसूरू थरवन्नतपुरम हाज़स्पीड रेल कोरिडोर के बारे में दोस्टो इस कोरिडोर का निर्मान मायसूरू से थरवन्नतपुरत तक वायकवयंबर टूर, एराकुलम, कॉलम किया जाएगा इस कोरिडोर की टोटल लेंद 415 किलोमेटर होगी और इसे सेंट्रल गुर्मेंट द्वरा अप्रूब किया जा चुका है ये कोरिडोर करनाटका, तामिलनाडू और केल्ला से होकर गुजरेगा और अभी इसका DPR तयार नहीं हुआ है इस रेल कोरिडोर में स्टेंडर्ड गेज़ ट्रैक का इस्तमाल किया जाएगा और इसकी मैक्सिम्म परमेजबल स्पीड 320 किलोमेटर पर आर होगी इस रेल कोरिडोर को बननाने की टोटल कोस्ट 41,500 क्रोड से 74,600 क्रोड तक होगी और ये रेल कोरिडोर 2030 तक वन कर तयार हो जाएगा अब नम्बर 10 पर बात करते हैं दिल्ली देरातुन हाईशपी ये कोरिडोर के बारे में और अभी इसका DPS 1000 नहीं हुआ है, इस rail corridor में standard gauge track का इस्तमाल किया जाएगा, और इसकी maximum permissible speed 200 km पर आर से 320 km पर आर होगी, इस rail corridor के बनने से दिल्ली से 13 दून तक का सफर सिर्फ एक गहंटे में पूरा हो पाएगा, जबकि वर्तमान में दिल्ली से 13 दून के बीच 5 गहंटे से ज़्यादा का समय लगता है, इस rail corridor को बनाने की total cost 20,000 क्रोड से 28,000 क्रोड तक होगी, और इस corridor के deadline के बारे में अभी कुछ नहीं पता है, जैसे कोई update आता है, तो मैं आपको अपनी वीडियो के मात्व से जरूर दे दूँगा, तो दोस्तो ये थे हमारे देश में बनने वा क्रोड समय थी